गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे से होंगे। तो बच्चों मेरे हाथ में सबसे पहले आप ये बताओ, ये कितने मार्कर देख रहे हो? वन टू थ्री फोर, चार है ना। अब इसमें से एक मैंने नीचे गिरा दिया, अब मेरे पास कितने बचे? एक दो तीन। एक मैंने फिर से नीचे गिरा दिया, अब मेरे हाथ में कितने हैं? दो। एक मैंने फिर से छोड़ दिया, अब मेरे हाथ में कितने मार्कर बचे? एक। और अब मैंने इसको भी छोड़ दिया, अब मेरे हाथ में कितने मार्कर हैं? एक भी नहीं। कितने हैं? एक भी नहीं। ये बात मैंने आपको क्यों बताई? एक भी नहीं। पीछे आकाश बैठा था, उसने बोला सर कुछ नहीं बचा। किसी ने कहा एक भी नहीं बचा, किसी ने कहा कुछ नहीं बचा। पीछे किसी ने तब तक इंग्लिश में बोल दिया नथिंग। नथिंग माने कुछ नहीं है। और, और भी ऐसे बच्चे थे जिसमें से किसी ने ये भी कहा कि सर जीरो बचे। तो जीरो या शून्य। तो बेसिकली देखा जाए तो ये कॉन्सेप्ट है जीरो का कि जीरो हमारा शून्य किसे कहते हैं। अगर पूछा जाए कि शून्य क्या है तो उसका मतलब एक भी नहीं, कुछ नहीं, ठीक है। इसी को हम लोग शून्य कह देते हैं और उसको गणित की भाषा में इस तरीके से हम लोग लिखना स्टार्ट कर दिया। तो अभी तक हम लोगों ने पढ़ा था प्राकृतिक संख्याएं, है ना। कक्षा छः के बच्चों ने प्राकृतिक संख्याएं पढ़ी थी और वो संख्याएं हमारी कहाँ से शुरू होती थी? एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये हमारी अनंत तक चली जाती थी, ठीक है। अब इन्हीं प्राकृतिक संख्याओं में हम यही जो कुछ भी नहीं है यानी शून्य को भी हम जोड़ देंगे। जब तक शून्य इसमें नहीं जुड़ेगा तब तक ये संख्याएं हमारी पूर्ण नहीं होंगी, इसको हम लोग पूर्ण नहीं कहेंगे। अभी तक ये संख्याएं जो मैंने पढ़ी हैं इनको हम लोग बोलते थे प्राकृतिक संख्याएं। तो पूर्ण संख्याएं हमारी कब होंगी? जब इसी में हम जीरो को भी सम्मिलित कर लेंगे, तब हम इन सभी संख्याओं को बोलेंगे पूर्ण संख्याएं।
तो समझ गए आप लोग, पूर्ण संख्याएं हमारी कहाँ से स्टार्ट होंगी? जीरो से। जीरो के बाद एक, दो, तीन, इस तरीके से, ठीक है। सबसे छोटी पूर्ण संख्या जीरो, सबसे बड़ी लास्ट में कहाँ है? अनंत, इसका मतलब हमें पता नहीं है, ठीक है। और मुख्य रूप से प्राकृतिक संख्याओं में शून्य को मैंने जोड़ दिया तो पूर्ण संख्याएं हो गई। और शून्य मेरा क्या है? कुछ भी नहीं, एक भी नहीं। जैसे एक एग्जाम्पल आपकी बुक में दिया गया है, एक पहले पेड़ बना हुआ है, उसमें दो चिड़ियां हैं, फिर एक उड़ गई तो कितनी बची? एक। अगला पेड़ दिखाया जा रहा है, इसमें एक भी चिड़िया नहीं है तो कितनी बची? एक भी नहीं बची। फिर इसको हम लोग आगे चल के शून्य लिखने लगे, ठीक है। तो आप लोग समझ गए होंगे, हम बात कर रहे हैं कक्षा छः की गणित की इकाई दो पूर्ण संख्याओं की, और उसका जो कॉन्सेप्ट है पूर्ण संख्याएं, इंग्लिश में इसको होल नंबर कहते हैं। और इसकी एक्सरसाइज पे अब हम लोग चलते हैं, exercise 2a। तो बच्चों exercise 2a का पहला प्रश्न है कि सबसे छोटी पूर्ण संख्या बताइए। तो सबसे छोटी पूर्ण संख्या अभी मैंने आपको बताई थी, कौन सी थी? कुछ भी नहीं, यानी शून्य, ठीक है, सबसे छोटी पूर्ण संख्या हो गई हमारी। दूसरा प्रश्न हमारा है, यही हमारा आंसर है, बहुत आसान प्रश्न है। दूसरा है कि संख्या रेखा पर निम्नलिखित पूर्ण संख्याओं को प्रदर्शित कीजिए। ये शुरुआत से लिखिए पूर्ण संख्या है, संख्या रेखा यानी ये एक संख्या रेखा पर, तो यहाँ पे बीच में इसका मूल बिंदु होता है ओ, उसके बाद एक, एक के बाद दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार, चार के बाद पाँच, पाँच के बाद छः और छः के बाद सात, और ये इस तरीके से आगे तक ये चली जाएगी, इधर ये रेखा पीछे चली जाएगी, ठीक है। तो आपने देखा संख्या रेखा पर शून्य से ये सभी संख्याएं एक बड़ी है तो एक आगे बढ़ती चली जाती है, एक एक के बाद हमारा दो आएगा, दो के बाद तीन आएगा, तीन के बाद चार आएगा, जिस तरीके से गिनती हमारी आगे चलती है, ठीक है। अब अगला प्रश्न है तीसरा कि तीन क्रमागत पूर्ण संख्याओं में पहली और तीसरी का योगफल 28 है, तो संख्याएं ज्ञात करो। ये बहुत अच्छा प्रश्न है, आप लोग देखना कितना मजा आएगा। अब देखो यहाँ पे ये ऊपर जो संख्याएं हमने लिखी थी, तो इसको अगर हम पहली माने तो पहली, दूसरी, तीसरी, यानी ये संख्या कब आई? जब इसमें हमने एक जोड़ा, और ये संख्या कब आई? जब इसमें से हमने एक जोड़ा, और या फिर इसमें से हमने कितना जोड़ा? एक के बाद दो जोड़े तब तीन आया, ठीक है। तो इसको समझो, कितनी क्रमागत संख्याएं कह रहा है? तीन, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे माने, सबसे पहले हम मानेंगे कि माना पहली क्रमागत संख्या बराबर x, तो दूसरी होगी x प्लस वन, और तीसरी कौन सी होगी? तो तीसरी क्रमागत संख्या क्या होगी?
एक्स प्लस टू। मैंने बोला था पहली x एक है तो दूसरी एक जुड़ेगा और तीसरी पहली से कितना जुड़ेगा, दो, क्योंकि तीसरी दूसरी से एक जुड़ेगा, ठीक है, x plus two. अब प्रश्न क्या कह रहा है हमारा, देख लो प्रश्नानुसार पहली और तीसरी का योगफल 28 है, इन दोनों का योगफल x plus x plus two बराबर 28, ठीक है। तो इसमें x और x हो जाएगा हमारा टू एक्स और 28, और ये दो बराबर के इधर ले जाएंगे तो माइनस का हो जाएगा। 28 में से दो गए 26 और इधर हमारा टू एक्स, ठीक है। अब ये दो बटे में जाएगा तो x बराबर 26 और ये दो इधर गुणे में था, इधर आएगा बटे में हो जाएगा, ठीक है। अब इस दो का भाग दे देंगे, दो एकम दो और दुत्ती छः, तो ये हमारा x बराबर आ गया तेरह। तो क्रमागत संख्याएं ज्ञात करो, लिख दो अतः क्रमागत संख्याएं बराबर, तो पहली तो है तेरह, तेरह के बाद एक तेरह में जोड़ देंगे चौदह और चौदह में एक जोड़ देंगे पंद्रह, तो तेरह चौदह पंद्रह और यही हमारा आंसर आ गया। देखा आपने, बहुत आसान और बड़ा अच्छा प्रश्न था। तो अब हम लोग चलते हैं इसके अगले प्रश्न यानी प्रश्न नंबर चार पर। तो बच्चों हमारा यहाँ पर चौथा प्रश्न है कि यदि तीन क्रमागत पूर्ण संख्याओं में मध्य की संख्या उनतालीस हो तो तीनों संख्याएं ज्ञात करो। बहुत अच्छा प्रश्न है, तीन संख्याएं हमसे पूछ रहा है, बीच की है उनतालीस, ठीक है। लिख दो यहाँ पर दिया है बीच की संख्या उनतालीस, तो क्रमागत संख्या यानी एक इसके पहले की होगी एक बाद की होगी, तो पहले वाली तो लिख दो अतः तीनों संख्याएं क्रमागत तभी तो पता चलेंगी। तो उनतालीस में एक कम कर दो कितनी हो जाएंगी अड़तीस, अड़तीस के बाद उनतालीस और उनतालीस के बाद उसमें फिर से एक जोड़ दो चालीस, तो उनतालीस हमारे बीच की है और ये तीनों संख्याएं क्रमागत हो गई। तो ये हमारा आंसर आ गया। बच्चों बहुत आसान प्रश्न है। लास्ट देख लेते हैं इसका पांचवा, प्राकृतिक संख्याओं के समूह में किस संख्या के सम्मिलित कर लेने पर वह पूर्ण संख्याओं का समूह हो जाता है। जैसा कि स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था, प्राकृतिक संख्याओं का समूह हमारा होता है एक, दो, तीन, चार, पाँच, यही तो होता है प्राकृतिक संख्याओं का समूह। लिख दो यहाँ पर प्राकृतिक संख्याएं, ठीक है। और पूर्ण संख्याएं क्या होती हैं, पूर्ण संख्याएं क्या होती हैं, इसी में हमने बोला था क्या सम्मिलित करेंगे, जीरो, हाँ शून्य, एक, दो, तीन और ये अनंत तक। तो क्या सम्मिलित करने पर, अतः शून्य सम्मिलित कर लेने पर प्राकृतिक संख्याओं का समूह पूर्ण संख्याओं का समूह बन जाता है। तो बच्चों ये हमारा इस प्रश्न का आंसर आ गया और इसी के साथ हमारी ये एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। I hope कि आपको ये एक्सरसाइज लगाने में बड़ा मजा आया होगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कल फिर एक नई एक्सरसाइज के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।